हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। आज मेरे आवाज़ में उतना जोश नहीं है क्योंकि जो आज का वीडियो है वो इस बारे में है कि माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड जो कि बहुत ही अच्छे पैसे दे रहा था आप सभी को, क्या वो इंडिया में आगे कंटिन्यू करेगा भी या नहीं? क्या आपके जो एग्जिस्टिंग पॉइंट्स है वो रिडीमेबल होंगे या नहीं? क्या आपके स्ट्रिक्स बर्बाद हो जाएंगे? क्या माइक्रोसॉफ्ट बिंग इंडिया में बैन हो जाएगा? क्या आगे आने वाले टाइम पे आप VPN इस्तेमाल करके माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड दोबारा ले पाएंगे? इन सारे सवालों का जवाब हम इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे कि अभी तक हुआ क्या, ऐसा क्यों बंद हुआ, क्यों रिडीम होना बंद हुआ, कब से शुरू हो सकता है, क्या इंडिया में यह बैन हो जाएगा। ये सारे जो तमाम सवालात हैं इनका जवाब हम लेने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कि ये हुआ क्यों। चलिए चलते हैं आगे वीडियो की ओर और देखते हैं। दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड बिंग जो है वो एक गूगल क्रोम की तरह सर्फ है और वो माइक्रोसॉफ्ट चलाता है। जैसे गूगल क्रोम गूगल चलाता है, माइक्रोसॉफ्ट बिंग जो है वो माइक्रोसॉफ्ट चलाता है, जहाँ पर आप रिवॉर्ड कलेक्ट कर रहे थे। और आपको ये भी पता होगा कि दोस्तों चैट जीपीटी जो है वो भी माइक्रोसॉफ्ट का ही सर्विस है। तो कहीं ना कहीं माइक्रोसॉफ्ट बिंग रिवॉर्ड इसलिए लेकर आया था क्योंकि उसे गूगल से आगे बढ़ना था, उसे ये देखना था कि वो कितने यूज़र्स एक्वायर कर सकता है इस रिवॉर्ड मैकेनिज्म के थ्रू, ताकि वो गूगल से आगे निकल सके आपके सर्फिंग मेथड में। क्योंकि आप जितने भी गूगल में सर्च करते हो, अगर आप बिंग में जाकर सर्च करोगे तो बिंग प्लेटफॉर्म बड़ा होता है, तो इसलिए रिवॉर्ड दिया जा रहा था। तो उसने एक रिवॉर्ड शुरू किया, ये करीब करीब मुझे लगता है तीन चार पाँच महीने से चल रहा था और मैंने इस पर वीडियो भी बनाया था जिस पे बहुत अच्छे लोगों ने सपोर्ट किया, कमेंट किया, व्यूज़ भी बहुत आए थे और लोगों ने बहुत पैसे भी अर्न किए थे। डेली करीबन अस्सी नब्बे सौ पॉइंट्स आराम से लोगों का, ढाई सौ रुपये का अमेजोन कार्ड का बहुत लोगों ने किया। मेरे खुद का दोस्तों चालीस दिन का स्ट्रीक जो है वो बना हुआ है, उसमें रिडीम नहीं हुआ है। तो अब सवाल ये है कि क्या माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड बंद हो जाएगा? तो दोस्तों सबसे पहले तो आप ये समझिए कि बंद होगा कैसे हुआ, ये क्यों बंद हुआ, कैसे माइक्रोसॉफ्ट को पता चला। तो सबसे पहले बात तो मैं आपको ये बता दूं, आप जब भी VPN इस्तेमाल कर रहे थे, मल्टीपल कंट्रीज़ का इस्तेमाल कर रहे थे, तो माइक्रोसॉफ्ट में ऐसे बहुत से अच्छे सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं ऑलरेडी जो इस बात को जानते हैं। ऐसा नहीं कि वो नहीं जानते होंगे, क्योंकि उनके पास ऑलरेडी बहुत सारे लोग थे जिनको पता होगा कि वो VPN इस्तेमाल कर रहे हैं, वो मल्टीपल कंट्री से कर रहे हैं, कुछ गलत भी कर रहे हैं। तो लेकिन वो ऐसा करने दे रहे थे क्योंकि उनका प्लान ही वही था कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग बिंग में आए और यही ऑफ़र बनाया गया था। तो आपको अगर ऐसा लग रहा हो कि मैं VPN इस्तेमाल करूँ और माइक्रोसॉफ्ट को नहीं पता चल रहा था, ऐसा बिल्कुल नहीं है। उन्होंने धीरे धीरे अकाउंट बैन करना शुरू भी किया था, पर वो चाहते थे ज़्यादा से ज़्यादा लोग आए। It's case of virality, वो वायरल करने के लिए कर रहे थे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आए, वो समझे कि ग्लिच है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग आकर मेरे प्रॉब्लम को, मेरे इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करें, इसलिए वो कुछ कर नहीं रहे थे। लेकिन बात है फिर चौबीस अप्रैल दस बजकर सत्तावन मिनट के, चौबीस अप्रैल दस बारह बजकर सत्तावन या दस बजकर दस से बारह बजे के बीच में एक ट्वीट होता है। मैं आपको आईडी तो नहीं बताऊंगा कौन सा आईडी है, ताकि उसमें फिर व्यूज़ बढ़ जाएगा तो उसमें ज़्यादा वायरल हो जाएगा वो।
माइक्रोसॉफ्ट को टैग करके होता है और ये सारे केस का वो स्क्रीनशॉट के साथ बताता है कि ये ग्लिच चल रहा है माइक्रोसॉफ्ट का और माइक्रोसॉफ्ट ने बहुत बड़ी बेवकूफ़ी की है और वो समझ नहीं पा रही है कि लोग VPN इस्तेमाल कर रहे हैं और मल्टीपल, जबकि बिल्कुल समझ पा रहे हो, उनके पास हमसे ज़्यादा कई बड़े बड़े सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं जिनको पता चल रहा होगा कि एक अकाउंट से मल्टीपल कंट्री का पॉइंट जो है, रिवॉर्ड जो है कलेक्ट किया जा रहा होगा। पर उसने एक प्लेटफॉर्म पर यानी ट्विटर पर, मैं स्क्रीनशॉट लगा देता हूँ, वो ट्विटर पर उसने डाल दिया। अब जब ट्विटर पर डाल दिया तो माइक्रोसॉफ्ट के ऊपर ये एक लांछन लग गया, एक कलंक लग गया कि भाई साहब वो उनके सॉफ्टवेयर इंजीनियर इस बात को डिडक्ट नहीं कर पा रहे। तो उन्होंने नीचे रिप्लाई किया कि हम इस बात को देखेंगे और उन्होंने वो ना चाहते हुए भी उन्होंने हमारे मल्टीपल कंट्रीज़ का बंद कर दिया और रिडीम बंद कर दिया। जबकि उन्हें यह पता था, मुझे मुझे पूरी तरीके से भरोसा है कि माइक्रोसॉफ्ट के पास बहुत बढ़िया सॉफ्टवेयर टीम है जिनको ये सारा कुछ पता होगा कि हम मल्टीपल कंट्री का रिवॉर्ड कलेक्ट कर रहे हैं, कुछ ग्लिच चल रहा है, पर उनका यही प्लान था। उनको चाहिए था कि बिंग में ज़्यादा से ज़्यादा लोग आए, गूगल से वो ऊपर जाए, इसीलिए उन्होंने ये चीज़ें पूरी सेटअप की थी। पर अब जब एक माइक्रोसॉफ्ट एक ट्वीट आता है, एक ऑफिशियल ट्वीट आता है, तो ये ऊपर से बाध्य हो जाते हैं चीज़ें करने के लिए कि मुझे अब इस चीज़ को रोकना होगा। लेकिन जब तक सवाल है कि क्या इंडिया में वापस आएगा, नहीं आएगा, क्या होगा, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इंडिया में ज़रूर वापस आएगा। और क्यों मैं इस बात को इतने दावे से कह सकता हूँ, क्योंकि याद हो आपको 2016 में भी एक बार बिंग बंद हुआ था। 2016 में, तब क्योंकि हमारे पास बिंग के पास user नहीं थे, तब इंडिया में उतने नेट के भी user नहीं थे, गूगल ही इतना टॉप पर था, तो, तो बिंग के ही सबसे ज़्यादा user थे, बिंग के user नहीं थे, सॉरी, गूगल के ही सबसे ज़्यादा user थे। 2016 में भी क्विट किया था उन लोगों ने, पर वो दोबारा वापस आई थी जियो के फटने के बाद कि जियो में बहुत सारा नेट आ गया था, लोग सर्फ करने लगे थे, तो दोबारा वापस आई थी। और इन्होंने इन रिवॉर्ड मैकेनिज्म से छः महीने में बहुत बढ़िया user बेस गेन किया है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा user बेस गेन किया है गूगल के मुकाबले, और लोगों ने बिंग में सर्च करना भी शुरू कर दिया है। तो इनका जो कहीं ना कहीं जो एक प्लानिंग था वो ऊपर जा रहा है, वो सही सटीक बैठ रहा है। तो ये बिल्कुल इस चीज़ को बंद अभी नहीं करेंगे, इस चीज़ को चालू रखेंगे। दोस्तों अभी रिडीमेबल नहीं है, लेकिन मुझे लगता है ये चालू होगा और ज़रूर चालू होगा, क्योंकि यही तो उनका मेथड था, मतलब उनको user ही तो गेन करना था। अब चैट, मैंने आपको एक चीज़ और बताई कि चैट जीपीटी जो है वो भी माइक्रोसॉफ्ट का ही है। आपको अगर अभी चैट जीपीटी में सर्च करना होता है तो आप चैट जीपीटी जाते हैं, अभी भी आप बिंग में नहीं जा रहे हो। तो उनका मिशन अभी तक अकॉम्प्लिश नहीं हुआ है। उन्होंने बिंग में भी अभी चैट जीपीटी फोर को फ्री कर दिया है बहुत सारे ऐसे टूल लाकर, आप देखोगे तो। लेकिन मिशन उनका अभी भी अकॉम्प्लिश नहीं हुआ, क्योंकि बिंग में अभी भी लोग चैट जीपीटी के लिए सर्च नहीं कर रहे, चैट जीपीटी के लिए अलग से चैट जीपीटी पे जा रहे हैं। तो ये रिवॉर्ड मैकेनिज्म फिर से आएगा, आप लोग रिवॉर्ड फिर से कलेक्ट कर पाओगे, और उनका प्लानिंग ही वही है। वैसे उस ट्वीट में बहुत सारा उनको हेट भी मिला हुआ है, लोगों ने नीचे बोला है कि आपको क्या लेना देना था भाई, आपने क्यों किया, तो क्यों कर दिया उसने, इसने पता नहीं। पर बारह बज के चौबीस अप्रैल को उसने बारह बजे टाइप एक ट्वीट किया माइक्रोसॉफ्ट को टैग करते हुए कि ये ऐसा ऐसा चल रहा है, माइक्रोसॉफ्ट को कुछ पता नहीं है, आप लोगों को लूटा जा रहा है। पर मुझे पता है कि माइक्रोसॉफ्ट को पता है, उनके पास इतने अच्छे सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं, उनके, उनके पास इतने अच्छे अच्छे लोग हैं जो इस बात को तुरंत डिटेक्ट कर लेंगे कि भाई कौन से अकाउंट से अच्छा हो रहा है, कौन से अकाउंट से बुरा हो रहा है। अब बीच में अकाउंट बैन भी होना शुरू हुआ था, उस पर भी मैंने वीडियो बनाया था कि अकाउंट बैन हो रहा है, क्यों हो रहा है, क्योंकि हम VPN इस्तेमाल कर रहे थे। लेकिन ये दोबारा वापस आएगा दोस्तों, ऐसा नहीं कि बंद हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि भाई रिवॉर्ड अब कलेक्ट नहीं हो पा रहा, रिडीम नहीं हो पा रहा, कैसे करें क्या करें। बहुत सारे लोगों का thank you message भी आया था जब रिवॉर्ड कलेक्ट हो रहा था तब, thank you so much for the all the support. लेकिन मुझे लगता है थोड़ा वेट करिए, थोड़ा पेशेंस रखिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, क्योंकि जैसे आएगा मैं तो तुरंत वीडियो बना दूंगा कि भाई चालू हो गया है, और उसमें फिर नया नया तरीका मैं खोज के ज़रूर निकाल लूँगा, क्योंकि मैं सर्च करते रहता हूँ, नया तरीका मैं खोज के निकालूंगा कि कैसे आप उसमें ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट रिडीम कर सकते हैं। सब्सक्राइब करें चैनल को, कमेंट में बताएं कि आपको क्या लगता है कि क्यों बैन हुआ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है इस ट्वीट के कारण के बाद से ही सब कुछ हुआ है। जैसा मैं दूसरा वीडियो भी देख पा रहा हूँ, दूसरे वीडियोस भी क्रिएटर्स से बनाया, तो यही कारण बताया उन्होंने भी, तो मैं भी यही कारण देख पा रहा हूँ। अगर आपको लगता है कोई दूसरा कारण तो कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताएं। आपकी, आपके कितने पॉइंट्स अटके हुए हैं ये आप ज़रूर बताएं, ताकि जितना अर्जेंट हो पाए मैं कोशिश करूँगा कि माइक्रोसॉफ्ट का जैसे वो आता है वीडियो बना पाऊँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस करना ज़रूर, मतलब बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि बेल आइकन से आपको पता चलेगा मैं जब नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा तब, है ना। और 80% यार लोग वीडियो देखते पर सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, है ना। मैं आपके लिए बहुत मेहनत करता हूँ, वीडियो बनाते रहता हूँ। तो माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड बिल्कुल आएगा दोस्तों, टेंशन मत लो, और ध्यान रखेंगे, पेशेंस रखेंगे और मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you so much.